इस वीडियो में हम बात करेंगे नाइनटीन एटी सेवन की फिल्म the grand highway के बारे में, जो एक ऐसी कहानी है जहां हम नौ साल के लुइस की नजरों से जिंदगी, मौत, बचपन और उम्र में बड़े लोगों के राज देखते हैं और उन सारी चीजों को समझते हैं। पेरिस में रहने वाले नौ साल के लुइस को कुछ दिनों के लिए अपनी मां से दूर होना पड़ रहा था, क्योंकि वो अपने दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली है और इसलिए वो लुइस का ध्यान नहीं रख पाएगी। अपने शहर से दूर उसकी मां क्लेयर उसे ब्रिटनी इलाके के एक गांव में ले गई, जहां उनके सामने एक खड़ूस आदमी आ पहुंचा और उस इलाके और वहां के लोगों को देखकर लुइस निराश हो गया। लुइस अपने पिता के पास जाना चाहता था, जो उस वक्त किसी दूसरे शहर में काम कर रहे थे, पर क्लेयर ने बताया कि वो इतने दूर है कि अपने दूसरे बच्चे के जन्म के लिए भी नहीं आ पाएंगे। क्लेयर लुइस को अपनी दोस्त मार्सेल के घर भेज रही थी और ये सुनकर उस खड़ूस आदमी ने उनकी मदद करने का फैसला किया। वो उनसे सवाल पूछने लगा और कहने लगा कि मार्सेल झगड़ालू है और अपनी दोस्त की बुराइयां सुनकर क्लेयर ने उसकी मदद लेने से इनकार कर दिया। उस आदमी की बातें सुनकर लुइस मार्सेल से डरने लगा और सुनसान इलाका देखकर उसका डर बढ़ता गया। बात और बिगड़ गई जब उसने मार्सेल को एक खरगोश को मारते हुए देखा। कुछ देर बाद मार्सेल ने बताया कि उसका पति पेलो जानता था कि क्लेयर उनके घर आ रही है, फिर भी वो घर लौट कर नहीं आया है क्योंकि वो क्लेयर का सामना नहीं करना चाहता। ठीक उस वक्त मार्टीन नाम की एक लड़की उस घर में आई जो मार्सेल के पड़ोस में रहती है और लुइस को उसके साथ बाहर भेज दिया गया। मार्टीन उसे अपने साथ एक पेड़ पर ले गई जहां से वो दूसरों के घरों में झांकती है। वो लुइस को अपनी बहन सोलांज और उसके बॉयफ्रेंड साइमन के बारे में बताने लगी, जिसके बाद उसने अपनी माँ के बारे में भी उसे बताया। मार्टीन की उस खुफिया जगह में नई दिलचस्प चीजें देखकर लुइस को बेहतर महसूस होने लगा और फिर मार्टीन ने बताया कि उसे उस पेड़ से कब्रिस्तान भी नजर आता है और वो फ्यूनरल पे आए अजीबोगरीब लोगों को देखकर मजे लेती है। लुइस ये नहीं जानता था कि एक ऐसा राज है जो उसकी माँ उसे बता नहीं पा रही और इस सच से अनजान लुइस मार्टीन के साथ वक्त बिताने में बिजी था। जल्द ही क्लेयर के जाने का वक्त आ गया और उसने वादा किया कि वो चिट्ठियां उसे भेजती रहेगी। उसके जाने के बाद जब लुइस मार्सेल के साथ वक्त बिता रहा था तब उसके पास वही खड़ूस आदमी आया जो मार्सेल की बुराइयां कर रहा था और तब लुइस को पता चला कि वही आदमी पेलो है। पेलो घर लौटते ही अपने शराबी दोस्त के साथ बाहर चला गया और लुइस को समझ आ गया कि उसकी इन आदतों की वजह से मार्सेल उससे परेशान हो चुकी है। मार्सेल ने लुइस को वो कमरा दिया जिसमें पेलो की दादी रहा करती थी और लुइस ये सोचने लगा कि देर रात उस कमरे में उनकी आत्मा उसे परेशान करेगी। मार्सेल ने उसके डर को एक बार के लिए दूर तो किया, पर उसी रात घर लौटकर पेलो ने अपने दोस्त के साथ लुइस को डराना शुरू कर दिया और लुइस को लगा कि पेलो की दादी की आत्मा उसके पास आ पहुंची है। पेलो नहीं चाहता था कि वो बच्चा उनके घर में रहे, पर मार्सेल ने कह दिया कि अगर उसने लुइस को परेशान किया तो वो उसे कभी माफ नहीं करेगी। पूरी रात डर की वजह से लुइस ठीक से सो नहीं पाया और चर्च में पादरी की स्पीच सुनकर लुइस सो गया, जिसकी वजह से मार्सेल उसे डांटने लगी। वो लुइस की नींद उड़ाने की कोशिश में एक दुकान में गई, जहां फिर से लुइस को अजीब चीजें नजर आ गई।
धीरे धीरे पेलो भी पिघलने लगा और उसने लुइस को अपना बनाया वो खिलौना दे दिया जिसे छूने की इजाजत उसने किसी को नहीं दी है। उस खिलौने को लेकर लुइस घर के काम में हाथ बटाने लगा और मार्टीन ये सुनकर हैरान हो गई कि पेलो ने खुद लुइस को अपना बनाया खिलौना दे दिया है। बातें करते हुए मार्टीन ने कहा कि वो लुइस को कराटे सिखाएगी जिसकी मदद से वो मार्सेल को डरा सकता है। पर उसकी ये सारी बातें मार्सेल ने सुन ली और उसकी शैतानियों के बारे में मार्टीन की मां को बता दिया। मार्सेल और पेलो का रिश्ता दिन पे दिन बिगड़ता जा रहा था, पर इस बीच पेलो और लुइस की दोस्ती होने लगी। कुछ दिन बाद मार्टीन ने बताया कि वो अपनी मां के साथ एक डॉक्टर के पास जा रही है क्योंकि वो पैरों की तकलीफ की वजह से कोई जूते नहीं पहन पाती। उस वक्त मार्सेल भी काम के सिलसिले में घर से दूर थी और इसलिए लुइस को पेलो के साथ वक्त बिताने का मौका मिल गया। एक तरफ लुइस पेलो से उसका काम सीख रहा था तो दूसरी तरफ मार्सेल क्लेयर की जिंदगी के बारे में सोचकर निराश हो रही थी। वो जानती थी कि क्लेयर और लुइस दोनों की जिंदगी आसान नहीं है और वो ये भी जानती थी कि लुइस के पिता ने क्लेयर और लुइस को हमेशा के लिए छोड़ दिया है, इसलिए वो लुइस का ख्याल रखना चाहती थी। पेलो भी लुइस को अब एक पिता की तरह प्यार देने लगा और जिस आदमी से लुइस डरता था अब उसी के साथ रहना उसे पसंद आ रहा था। उन दोनों को एक दूसरे के साथ इस तरह खुश देखकर मार्सेल हैरान हो गई, पर वो ये मानने को तैयार नहीं थी कि पेलो एक बच्चे का ख्याल रख पाएगा। पेलो को वही छोड़कर मार्सेल लुइस को अपने घर ले गई और उससे क्लेयर के होने वाले बच्चे की बातें करने लगी। अचानक उसे पता चला कि पेलो ज्यादा शराब पीने की वजह से सड़क पर गिर गया है और मार्सेल उसे लेने उसके पास पहुंच गई। पेलो की हरकतों की वजह से मार्सेल को फिर से शर्मिंदगी झेलनी पड़ी और नशे में पेलो अपनी जिंदगी को कोसने लगा। उस रात जब मार्सेल पेलो को घर लेकर आई तब लुइस को समझ आया कि मार्सेल और पेलो की जिंदगी भी आसान नहीं है और वो दोनों चाहकर भी माता पिता नहीं बन पा रहे। अपने कमरे में आने की कोशिश में पेलो को चोट लग गई, पर नशे में होने की वजह से वो कुछ समझ भी नहीं पाया और फिर वो उस कमरे में चला गया जिसे उसने अपने होने वाले बच्चे के लिए बनाया था। उसने उस कमरे में मौजूद हर एक चीज तबाह कर दी और मार्सेल के साथ भी बदतमीजी करने लगा। वो कहने लगा कि जब उनका कोई बच्चा ही नहीं है तो उस कमरे में रखी चीजों का क्या काम है। लुइस ने उन दोनों की सारी बातें सुन ली, पर मार्सेल को शर्मिंदगी से बचाने के लिए वो सोने का नाटक करने लगा। अगले दिन उसने मार्सेल से इस बारे में कोई बात नहीं की और मार्टीन के साथ खेलते वक्त उसे एक बूढ़ी औरत नजर आई जो हर रोज एक छोटी सी बाल्टी लेकर कब्रिस्तान जाती है। उस औरत का मजाक उड़ाते हुए मार्टीन ने कह दिया कि वो बाल्टी अपने गुजरे हुए पति के लिए लेकर जाती है। मार्टीन लुइस को उसी आदमी की कब्र के पास ले गई और बताया कि नदी में डूबने की वजह से उसकी और उसके बेटे की मौत हो गई थी। वहां से निकलकर मार्टीन उसे अपने घर ले गई, जहां उसने अपनी शैतानी से लुइस को रुला दिया।
और रोते रोते लुइस अपने घर लौट गया। उस रात पेलो ने एक डॉक्टर और पादरी दोनों को एक ही रास्ते जाते हुए देखा और वो समझ गया कि किसी इंसान की मौत होने वाली है। उसके दोस्त ने भी उस इंसान की मौत से पहले ही कब्र खोदने की तैयारी शुरू कर दी और अगली सुबह लुइस पेलो के साथ एक कॉफिन बनाने की तैयारी करने लगा। लुइस जानना चाहता था कि इस गांव में इतने सारे कब्र क्यों है, पर पेलो ने उसे समझाया कि इससे ज्यादा कब्र पेरिस जैसे बड़े शहरों में होते हैं, पर उन शहरों में लोगों के पास कब्रिस्तान जाने का और कब्र को देखने का वक्त ही नहीं होता। उसने बताया कि इस गांव में लोगों के पास वक्त ही वक्त है, इसलिए वो मरने से पहले एक इंसान के साथ वक्त बिता पाते हैं। कुछ देर बाद मार्टिन लुइस के पास आई और उससे माफी मांगकर उसे अपने खुफिया पेड़ पर ले गई, जहां से वो लोग कब्रिस्तान पर नजर रखने लगे। मार्टिन को वहां से जाना पड़ा, पर फ्यूनरल खत्म होने के बाद लुइस ने मार्सेल को देखा जो एक छोटे से कब्र के पास जाकर रो रही थी। जब लुइस उस कब्र के पास गया तो उसे पता चला कि वो कब्र उसके बेटे लूकस का है, जिसने जन्म लेते ही अपनी जान खो दी। उसकी मौत के बाद से ही पेलो और मार्सेल का रिश्ता बिगड़ गया था और हर कोशिश के बावजूद कुछ भी ठीक नहीं हो रहा। लुइस अब उस घर का हिस्सा बन चुका था और पेलो उसे वो सारी चीजें सिखाने लगा जो वो अपने बेटे को सिखाना चाहता था। वो लुइस को अपने और मार्सेल के रिश्ते के बारे में भी बताने लगा और अपने पुराने दिनों को याद करने लगा। उस वक्त मौका मिलते ही लुइस ने लूकस के बारे में पूछा और पेलो ने बताया कि लूकस का जन्म उसी घर में हुआ था और उस वक्त वहाँ कोई डॉक्टर मौजूद नहीं था। गाँव का कोई भी इंसान उस वक्त हॉस्पिटल नहीं जाता था, पर उस रात हॉस्पिटल ना जाना उसकी सबसे बड़ी गलती थी। आगे की कहानी लुइस ने मार्टिन से सुनी, जिसने बताया कि लूकस की मौत के बाद तीन दिनों तक मार्सेल खुद भी मौत से लड़ रही थी और तब से उसने पेलो से दूर रहना शुरू कर दिया है। वो पूरा दिन लुइस ने मार्टिन के साथ बिताया, जो उसे बताने लगी कि वो एक क्रिश्चियन नहीं है, इसलिए वो चर्च सिर्फ तब जाती है जब वहाँ कोई मौजूद नहीं होता। वो लुइस को अपने साथ चोरी छिपे चर्च में ले गई और एक नन की नजरों से बचकर वो दोनों चर्च की छत पर जाने लगे। लुइस हमेशा की तरह इस बार भी डर रहा था, पर मार्टिन के कहने पर जब उसने अपने डर का सामना किया तो उसे गांव की वो खूबसूरती नजर आई जो उसने पहले कभी नहीं देखी थी। मार्सेल लुइस को ढूंढ रही थी, पर वो ये नहीं जानती थी कि वो चर्च की छत पर मार्टिन के साथ शैतानियों में लगा है। कुछ दिन बाद लुइस के लिए क्लेयर की चिट्ठी आई और लुइस ये जानकर हैरान हो गया कि क्लेयर ने अब तक उस बच्चे को जन्म नहीं दिया है। उस चिट्ठी के साथ लुइस के पिता का एक पोस्टकार्ड भी आया था, पर उस पोस्टकार्ड को देखते ही लुइस समझ गया कि वो उसके पिता ने भेजा ही नहीं है, क्योंकि पिछले साल भी उसे वही पोस्टकार्ड दिखाया गया था। लुइस समझ गया कि उसके पिता कभी लौट कर नहीं आने वाले और वो अपनी माँ के साथ साथ अब मार्सेल से भी नाराज हो गया।
उस वक्त मार्टीन ने उसे बेहतर महसूस कराने की कोशिश की और कहा कि उसके पिता भी उसके परिवार को छोड़कर जा चुके हैं, पर उसकी बातों ने लुइस को और नाराज कर दिया और लुइस उस इलाके से दूर चला गया। मार्सेल को लगा कि लुइस मार्टीन के साथ होगा, पर जब मार्टीन ने उसे सच बताया तो वो सोलांज और साइमन के साथ उसे ढूंढने की कोशिश करने लगी। मार्सेल ने ये बात पेलो तक भी पहुंचाई और वो सारे लोग उसे पूरे गांव में ढूंढने लगे। मजबूरी में पेलो और मार्टीन को पादरी के पास जाना पड़ा, जिसके पास वो दोनों कभी नहीं जाते, और तब मार्टीन को पता चला कि लुइस छत पर है। पेलो ने मार्टीन को मार्सेल के पास भेजा, जिसे खबर मिली कि क्लेयर ने एक बेटे को जन्म दिया है। मार्टीन की बात सही साबित हुई और पेलो को लुइस चर्च की छत पर बैठा मिला। किसी तरह लुइस को शांत करके पेलो ने उससे बात करने की कोशिश की, पर लुइस ने अपनी जान देने का फैसला कर लिया। उसे ऐसा करता देख सब डर गए, पर नीचे गिरने के बजाय लुइस छत की पाइप गटर में गिर गया। खुशकिस्मती से उसे कोई चोट नहीं पहुंची और ये सुनकर पेलो ने पादरी और डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया। उस दिन पहली बार पेलो को भगवान और चमत्कार पर भरोसा हुआ। मार्सेल और मार्टिन लुइस को उसके छोटे भाई के बारे में बताने लगे और तब लुइस को बेहतर महसूस हुआ। उस रात मार्सेल को हैरानी हुई जब उसे पता चला कि पेलो ने शराब नहीं पी और वो पूरा दिन पादरी के साथ था, मगर वो अब तक ये सोचकर परेशान थी कि अगर लुइस को कुछ हो जाता तो वो अपने आप को माफ नहीं कर पाती। उस रात लुइस ने पेलो और मार्सेल के साथ कमरे में रहने का फैसला किया और ऐसा करने से उन तीनों को राहत मिली। कुछ दिन और गुजरे और अंत में क्लेयर के वहां आने का वक्त आ गया। पेलो और मार्सेल दोनों बदल गए और अपने अतीत को एक्सेप्ट करके एक बेहतर फ्यूचर की तैयारी में जुट गए। पेलो की तरह मार्टिन भी लुइस के जाने से खुश नहीं थी और पेलो और मार्टिन दोनों ही लुइस को अलविदा कहने की हिम्मत नहीं जुटा पाए। पादरी और साइमन दोनों ने मार्टिन से बात करने की कोशिश की, पर मार्टिन को बेहतर महसूस नहीं हुआ। कुछ वक्त बाद लुइस खुद मार्टिन से मिलने गया और एक आखिरी बार मार्टिन ने उसे अलविदा कहा। लुइस ने पेलो से भी अलविदा कहा और अपनी माँ के साथ उसी हाईवे पर गया जिस हाईवे से वो उस गांव में आया था। उसी हाईवे की वजह से आज लुइस के साथ साथ मार्सेल की जिंदगी भी बदल गई है और सालों से एक दूसरे से दूर रहने के बाद आज लुइस की ही वजह से पेलो और मार्सेल ने अपने रिश्ते को एक नई शुरुआत दी है। Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और इस वीडियो पर कमेंट जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।